Jai Shri Krishna, मेरे प्यारे सनातनियों, आप सभी को मेरा प्रणाम। मैं नीलेश जोशी। आजकल हमारे देश में बहुत से आई मीन पॉलिटिक्स तो ऑल द टाइम चलते रहता है, लेकिन आज इसने गंध मचाया है जो आजकल तो मुझे लगा थोड़ा सत्य मैं बाहर लाने की कोशिश करता हूँ। हाँ मैं कोई पत्रकार नहीं हूँ, कोई जर्नलिस्ट नहीं हूँ, कोई रिपोर्टर नहीं हूँ, कुछ नहीं हूँ, मैं एक सामान्य नागरिक हूँ, लेकिन एक मेरे दिल में भारत बसता है। तो भारत ने मुझे मजबूर किया कि मुझे ये तो करना ही पड़ेगा तो मैं करता हूँ। अभी ये राहुल गांधी बोलता है कि कितनी महिलाएँ, लड़कियाँ विश्व सुंदरी में या मिस यूनिवर्स में हुई, कितनी दलित, कितनी मुसलमान, कितनी क्रिश्चियन फलां दिखना, यानी जो उसका तो एजेंडा है एक ही है, जातिवाद का, एपीजमेंट का, हिंदुओं को जातियों में बांटो और अपना चूर्ण पका लो। वो चूर्ण तो नहीं पका सकेगा मेरे ख्याल से। हिंदू अभी जाग रहा है और मेरी एक ये जो वीडियो बनाने की मैंने दो हाथ से मैं विनती करता हूँ, आपको पसंद आए तो दूसरे लोगों के साथ शेयर करें प्लीज। हाँ, मैं दस एपिसोड बनाऊंगा, जवाहरलाल Nehru से शुरू करता हूँ। जवाहरलाल Nehru ने क्या गुल खिलाए, क्या किया और हमारे देश को कैसे सिस्टमेटिकली हिंदुओं को बर्बाद किए, आज भी उसकी कीमत हम चुका रहे हैं। तो उसका पहला एपिसोड मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। तो ये लोग बड़े गुरूर से बोलते हैं first prime minister of India. अरे मेरे भाई, वो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर नहीं था, वो सिलेक्टेड था। अगर इलेक्टेड होते ना तो तो सरदार पटेल होता, और सरदार पटेल के पहले अगर इलेक्टेड अगर कोई भी होता, लोगों की चॉइस होती तो सुभाष चंद्र बोस होते। लेकिन सुभाष चंद्र बोस को सिस्टमेटिक गांधी ने हटाया और ये Nehru को जो सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर बनाया, उसका पाप भी मैं गांधी के सर पे पूरे पूरा डालता हूँ। कि कुछ कांग्रेस की कमेटी की मीटिंग हुई थी, उसमें प्रेसिडेंट का इलेक्शन होना था, तो कुछ पंद्रह थे, एग्जैक्ट मेरे पास वेरीफाइड फिगर नहीं है तो मुझे माफ करना मेरी कोई क्षति कमी रह जाए तो। पंद्रह में से बारह वोट सरदार पटेल को मिला। एक ये भाई साहब जो जिसको आप लोग जवाहरलाल Nehru बोलते हैं, मैं तो उसको बोलूंगा वो जिहादी लाल था, और एक आचार्य कृपलानी को मिला, और एक वोट का क्या हुआ मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं है। तो गांधी उस टाइम एंट्री मारते बड़े चाव से, उसका वो दो स्टाइल में धोती फोती में, राइट, और वो सरदार की तारीफ करते हैं, उसके बाद जवाहर की तारीफ करते हैं, फिर बाद में सरदार के बाद जो के बोलते हैं सरदार तुम्हारा नॉमिनेशन तुम वापस ले लो। सरदार बड़े शिस्तबद्ध आज्ञाकारी पुरुष थे, उसने गांधी जी को एक सवाल नहीं पूछा और ले लिया, और ये हुआ जवाहरलाल प्रेसिडेंट कांग्रेस का। और उस टाइम ऐसा था कि जो कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनेगा वही आजाद भारत का। आजाद भारत तो नहीं था, समझौता क्या हुआ, एक ट्रांसफर ऑफ पावर था, तो उसका प्राइम मिनिस्टर ये Nehru बना। तो Nehru जो थोपा गया हमारे पर गांधी द्वारा और Nehru की जो भी दोनों की चालबाजी थी, तो उसके फल आज भी हम भुगत रहे हैं। मेरे को तो एक भी उसका कार्य ऐसा नहीं लगता कि मैं तारीफ करूं, मुझे Nehru का कोई कार्य नहीं लगता मैं उसकी तारीफ। Let me be very honest with you. जब देश का अगर धर्म के नाम पे बंटवारा हुआ था, यूपी और बिहार के मुसलमानों ने वोट किया था कि उसको सेपरेट मुल्क चाहिए, तो वो क्यों नहीं गए उधर पाकिस्तान और बांग्लादेश? हाँ, उस टाइम एक ख्याल से मेरे जो पास रीडिंग में मैंने किया हुआ है, तो सरदार पटेल ने, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने, आम्बेडकर साहब ने और दूसरे बहुत लोगों ने बोला कि अगर धर्म के नाम पे देश का विभाजन हो रहा है तो मुसलमान पाकिस्तान चले जाए और हिंदुस्तान सारे इधर के इधर जाए। ये गांधी और जवाहर नहीं माने और हमारे सर पे ठोक दिया। कितने लोगों की कत्ल हुई है, सब जितने लोगों की कत्ल हुई ना दोनों साइड से, उसका सबका पाप मैं गांधी और जवाहर के ऊपर डालता हूँ। ठीक है, जिसने वो मांगा था पाकिस्तान वो तो इधर रह गए, हिडन एजेंडा था। हाँ, तो ये नाइन बात है। और जो ये राहुल गांधी या अखिलेश यादव जो बार बार ये बोलते हैं ना कि ईवीएम हैकिंग, ईवीएम हैकिंग, तो सही ईवीएम तो पहला ये हैकिंग हुआ था भारत में, जो गांधी ने किया था सिस्टमेटिक, और उसका फायदा जवाहरलाल को मिला था। जवाहरलाल उस टाइम प्राइम मिनिस्टर नहीं बनता तो जिंदगी में कभी नहीं बन सकता था, क्योंकि उसका कोई ऐसा कैरेक्टर ही नहीं था कि लोग उसको प्राइम मिनिस्टर बनाए। वो जेल में कभी गया था, एक दफा गया था, उसके बाप ने मोतीलाल Nehru ने अपना बड़ा इन्फ्लुएंस यूज करके वाइसरॉय के साथ उसको तुरंत ही निकाल लिया, उसको क्या क्या फैसिलिटी मिली थी। और जो सही जिन्हें काला पानी भुगता था, जिसे मेन तो एक मेरे ध्यान में आता है वीर सावरकर, जितनी तकलीफ भुगी थी, जिसकी कुर्बानी दी गई थी समझो, तो ये भगत सिंह थे, सुभाष चंद्र बोस थे। सुभाष चंद्र बोस जी को तो मैं प्रणाम करता हूँ, नमन करता हूँ, उसकी जिंदा कुर्बानी दी गई थी, उसको गुमनामी बाबा बनाया दिया गया था। ये भी जवाहरलाल की चालबाजी थी, चंद्रशेखर आजाद वगैरह, बराबर है। तो वीर सावरकर ने कितने साल काला पानी में डाले थे, और ये बोलता है मैं माफी तो नहीं मांगूंगा। अरे भाई, तेरी माफी चाहिए किसको? तुम जव जेठमलानी को याद करो ना, देश के सबसे सुप्रतिष्ठित और एकदम काबिल लॉयर थे, उसने बोला था कि तुम एक क्लार्क बनने के लायक नहीं हो, तो तुम तुम्हारी वैल्यू क्या है? ये कांग्रेस के चमचे जो लोग हैं, जिसके पास अपनी कोई ताकत नहीं, कैपेसिटी नहीं है, जो अपने बलबूते पर वोट नहीं ला कर सकते हैं, वो तुम्हें नेता मानते हैं। मैं तो तुम्हें <laughs> जिंदगी में नेता क्या कुछ भी नहीं मानू, मैं तुम्हें मानू एक बैड इंटेंशन वाला लड़का। मैं तो तुमको बालक बुद्धि भी नहीं बोलूंगा। क्यों मालूम है? तुम एक बद इरादे से हिंदुओं को जातियों में बांट के ये देश के ऊपर राज करना चाहता है, लेकिन मुझे नहीं लगता ये जिंदगी में तुम कभी ये देश का प्राइम मिनिस्टर बन सकोगे। और भगवान से शुक्रगुजार करो कि लोग आज तुम्हें सुनते हैं। मुझे तो लगा कि अभी मैंने सुना कि इधर एक वीडियो भी देखा था कि मणिपुर के लोगों ने तुमको उधर से धक्के मार के निकाल दिया। अपनी सलामती जान की करो, लोगों के बीच में जाओ तो सोच समझ के जाओ, तुम्हारे कमांडो बमांडो कुछ काम नहीं आएंगे, समझा नहीं? कुछ बोलने में ध्यान रखो, लोग बहुत लोगों का आक्रोश है, ये तुमको ऐसे ही भगा देंगे। तो ये हुआ जवाहरलाल Nehru का पहला ब्लंडर। आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। आप वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। आपकी खुद की चैनल है Sanatan Shakti, उसको सब्सक्राइब करिए। मुझे आपसे प्यार चाहिए, आपके आशीर्वाद चाहिए, आपका सहयोग चाहिए, आपका सहकार चाहिए। आपका खूब खूब धन्यवाद। Jai Shree Krishna, प्रणाम।